बुड मॉर्णिंग बच्चो आज अपन अर्थिसास्त्र कथ्षा बार्वी का पढ़ेंगे आपको बता दू कि कला और वालिट अब अर्थिसास्त्र एक ही है और ये भाग एक और भाग दो में क्या हो गया है बढ़ गया है या डिवाइड हो गया है तो आपन भाग दो में समस्ट्री अर्थिसास्त्र का परिचय पढ़ेंगे समस्ट्री अर्थिसास की जो समस्ट्री अर्थिसास्त्र है उसका जो कुछ मूलगूत अवधारणाएं समस्थे अर्थसास में बस्थों के जो समग पूरी जो बस्थों होती हैं उनके बारे में बस्थों के उत्पादन, लागत, बस्थों का उभो, आवशक्ता, बस्थों कैसी होती है टिकाओ और पूंजी गद बस्तुएं, अंतिम बस्तुएं, इन सब के बारे में अपन आज अध्यन करेंगे तो समस्ती अर्थसास का परिचेंगे, यह अपना एकाई भाग दो, एकाई पाँच है इसमें समस्टी अर्षास ती कुछ मूलभूत पढ़ी जाएंगे इसके बारे में अपन पढ़ींगे तो समस्टी और वेस्टी समस्टी और वेस्टी अर्षास दो है भाग एक में समस्टी अर्षास और भाग दो में समस्टी अर्षास या अर्थ्य ववस्ता जो पूरी अर्थ्य ववस्ता होती है राच्टी आये मतला कैसे पता चलती है अपनको अर्थ्य ववस्ता के और उत्पादित बस्तों के बित्रण से पता चलती है तो समस्ट्रे अर्चास से कुछ मूलभूत आवशकता है है मुल्वूत बस्तुएं हैं तो उब्भोग सबसे पहले पढ़ेंगे उब्भोग बस्तुएं उब्भोग बस्तुएं में बे बस्तुएं पत्ब जो बस्तुएं आतील बे बस्तुएं जो मानुवी आवश्यक्ताओं को रूप में संतुष्ट करती हैं गपन सबसे नहीं बस्तु का उप्वोग करते हैं, वो कुंसी होती है, उप्वोग की गई भी बस्तु है, बे बस्तु हैं जो मानुवी प्यानुष्ट की आविशक्ता को क्या करता है, पूरा करता है, और उसकी आविशक्ता से मनुष्ट क्या होता है, उनको जो बस्तु हैं, उसे क्या राक्ती होती है, सलदुस्ती राक्ट होती है, जिसका उपयोक अन बस्तों के उत्पादन के लिए नहीं किया जाता, जैसे आप कोई बस्तो का उभ्भोग करते हैं, इसके बार जिस ड़न रोटी हो गया, मक्वysis हो गया, पॉदध हो गया, इसको आप एक ही बार उप्योग करने के वादी क्या हो जाती है outdated हो जाती है या नस्ट हो जाती है तो इसे वोग की जो बस्तुएं होती है इस बस्तुओं को क्या कहते है अपर इनका प्रयोग मतलब अन बस्तुओं के उत्पादन के लिए नहीं किया जाता बस्तु जे क्या कहलाती है? कौन सी बस्तु कहलाती है? उभूफ की जाने वाली बस्तु कहलाती है उसके बाद है बेटा तिकाव बस्तुएं तिकाव बस्तुएं क्या होती हैं? तिकाव बस्तुएं वे होती हैं जिसमें ऐसी बस्तुएं जिनका प्रयोग मतलब बर्सों तक अपन करते हैं तो जो बर्सों तक अपन मतलब लगाता बस्तुएं का क्या करते हैं? बस्तुों के प्रकार, उससे सबसे पहले हैं टिकाव बस्तु हैं, फिर है अर्जी टिकाव बस्तु हैं, और दिश्रा तीसरा है गैर टिकाव बस्तु हैं, तो टिकाव बस्तु में वे होती हैं, जिसमें अपन लगने समय तक, जैसे कि आप मांगी इंचे मसीने हो गई, मस्ती कि और कुछ आधु निक उपकरण हो गए कि जो अपन तो चैसे तीवी हो गया कम्प्यूटर हो गए can scam क्या है नभ बे समय बस्तुएं वे होती हैं, जिसका प्रयोग एक बर्शन या कुछ अधित समय के लिए किया जाता है इनका उप्योग अपन कम समय के लिए करते हैं, वो कैसी होती हैं? गैर टिकाओ बस्तुएं होती हैं ऐसी बस्तों हैं जिसने मतलब अपन कम समय के लिए जैसे की मान दीजिए आप जिसका प्रयोग हम केवल एक ही बार करते हैं और उसके बार उसको उप्योग नहीं यह बच्चों यह हो गई अपनी अर्धितिकाव बस्ते हो गई फिर उसके बाद यह बटा सेवाएं कैसी होती हैं बे। बहुत अभुती होती हैं इसे बस्तु जैसे मानपी आवश्ताओं को प्रत्रक्ट चुरूप से संतुष्ट करती हैं सेवाओं के अंतरगत क्या आता है वेटर एक जो होता है वकील हो गया मालनीजी आप यह क्या हो गई कुछ सेवाओं के अंतरगत आती है जो क्या कहलाती है सेवाएं संतुष्ट करने के लिए मालनीजी पेसे से जो सेवाएं देते हैं जैसे हो गया डॉक्टर हो गया वकील हो यह सब मानवी आवस्टक्ताओं को प्रत्यक्च रूप से संतुष्ट करने के लिए होती है जो सेवाएं, पतलब आप कहेंगे सेवाएं कहेंगे, तो यह सेवाएं आपको कौन देता है, डप्टर, सिक्षक, वकीर, यह सब जो हो गए आपके, यह सब सेवा के अंतरगत, यह साबहतिक सेवाओं को, जो मानवी आवस्टक्ताओं को संतुष्ट करने के लिए है, वो है चोथा संतुष्ट सेवा है, तो यह है आपने आपने पढ़ा बेटा, उपहोः बस्तुओं के प्रकार, इसमें तिकाव बस्तियों हो गई, अर्थि टिकाव बस्तुयों हो गई, उसके बाद चौता है सेवा हैं, जो यह क्या है? वो बस्तु के प्रकार, जो अपन समस्ट्री अर्थसास की कुछ अबधार्णाओं के अंतरगत आता है. फिर इसके बाद वेटा, पूर्जी गत बस्तु हैं, जो अपन पूर्जी के मार्थम से खरीचते हैं, उसे का पूर्जी गत बस्तु हैं, ऐसी बस्तु हैं, जिनका प्रायोर्ट पादर प्रकारिया में कई वर्डसों तब किया जाता है, अपन कोई भी बस्तु खरीदेंगे, तो अपन काई से खरीदेंगे? पूजी से तो अर्थसास्त में पूजी गस्बस्टू हैं जिसके लिए अपन लंबे समय के लिए बस्टू हैं? खरीदते हैं ऐसी बस्टू हैं जिनका प्रयोग बादन में कई वरसों तक इसका उपयोग अपन करते हैं जिसका मूल ज्यादा या उचा होता है अपने जब कोई ठोस बस्तू या पूझी गजबस्तू खरीदेंगे तो उसका मूल ज्यादा ही होगा जैसे कि पूझी गजबस्तू के लिए आपको अगर प्रश्न पूछा जाए पूझी गजबस्तू की परिवाद अर्थ लेखकर उधारण दीजिए तो आपको ऐसे लिखना होगा बच्छो ऐसी बस्तों जिनका प्रयोप उत्पादर प्रपिक लिए कई वर्षों तक किया जाता है जिनका मूल जादा या उचा होता है ये क्या कहलाती है? पूंजी गद बस्तों कहलाती है उदारण की नीजिए आप की लिया पूजी मुझी ध्रबस्तों की अतार हैं आप मकान भी living यह सब क्या हैं हैं आपकी पूजी मुझी दे कर सकते करें और यह पूजी के बस्तों में निखाइण काई वर्ष्टों के सबी मसीनरी जो भी अपन उत्योग लगाएंगे व्यापास चुरू करेंगे तो उसके लिए मसीनरों की आवशकता होगी तो वह सब क्या है मसीनरी पुंजीलत बस्तुएं नहीं होती जैसे डरजी की दुकान में लखी हुई सिलाई मसीन पुंजीगत है क्योंकि उसको उसने लंबे समय के लिए और अपने आय के अरजन के लिए क्या किया है खरीजा है जिसका प्रयों मूले हास में होता है तो यह आपका क्या हो गया पुंजीगत बस्तुओं के बारे में आपके लिए जानकारी हो गई यह पुंजीगत बस्तुओं क्या होती है पुंजीगत उनों का अपन लंबे समय तक क्या करते हैं उपयोग करते हैं और इनको बार बार नहीं उपयोग किया जा सकता है फिर उसके बार नेटा सभी पूझी गद बस्तु हैं जो पूझी गद बस्तु होती हैं सभी पूझी गद बस्तु हैं उत्पादन बस्तु होती हैं किंतु सभी उत्पादक बस्तु हैं पूझी गद बस्तु नहीं होती है उत्पादन प्रविक्रिया है इसका प्रयोग जो उत्पादन प्रविक्रिया में प्रयोग्त होने वारी बस्तु हैं पुजी गदबस्तु कहा जाता है आपको बताभी उत्पादन पीप्णक्रिया में जो प्रयो hesitant होने वैली भस्ति होती वैं गद अब इस बंशिगत बसटु कांनल ऑफी ऑषीक्टा ओती है कच्चे माल की रूप में उप्रयोग किया जाता है सबसे पहरे बनों कच्चे माल की आवश्कता होगी जैसे आपको फरनीचर बना रहा है जो इसके लिए काई की आवश्कता है लकडी तो उत्पालन बस्तों की कच्चे माल की रूप में प्रयोग की गई बस्तू जरसे लकडी नगा इस्ते परिसंपत्ती के रूप में मसीनरी प्लाट सामिल है ये क्या है टिकाव बस्थ में होती है आप टिकाव बस्थ में इसलिए कहेंगे बिटा बच्चों की जो मसीनरी होती है ये अपन एक बार कोई भी अगर आपन कोई प्लांट लगाएंगे या तो ये कैसी बस्थ में है इनको पूंजी गद बस्थ में कहा जाता है और ये टिकाव बस्थ में भी होती है और कच्छे माल के रूप में की जाने वाली इनको कच्छे माल के रूप में उप्योग की जाने वाली बस्थ में एकल उप्योग बस्थ होती है उसमें कुदपाद पraktion करिया के लिए इनका प्रयोग अपन ऑनल रकत रेकल करो में उतबादन के लिए बार बार नहीं के जा सकती है इन निवें उत्पादन के समय सीमा यहाई पार करने के जो बस्तू अंतिम बस्तू बनती है अताथ बस्तू अपने जो उत्पादन मतावपन में अंतिम बस्तू का उत्पादन के समय समय सीमा पर पार करने के बस्तू अंतिम बस्तू बनाती है जब जो बस्तुं का निर्मान है, उनका अंतिम हो है, तो कैसे होगा जो अंतिम निर्मान होगा, एक समय सीमा के बाद उन बस्तुं का क्या निर्मान होगा, बस्तु अपने अंतिम प्रयोग करता पा नुक umumap गरेगु उत्पादन के लिए जो भी बस्तु तयार होती है अंतिम रूप सिंद्वा क्या करता है प्रयोग किया जाता है और अनुमान लगाते हैं कि समय भी केवल अंतिम बस्तु को मैं सामिल किया जाता है तो यह बस्तु ने अपने अंतिम प्रयोग करता दारा प्रयोग के के लिए तयार होती है जिसे सकत है उत्पादन के अंवान लगाते समय भी केवल अंतिम बस्तों को क्या किया जाता है सामिल किया जाता है अंतिम बस्टुयों का वर्गी करण भी दो वह अगों में भाजित है बैटा बच्चों तो अंतिम उभ्वो बस्टुयों जिनका अप्रियोग आप अंतिम मतलब लास जो आपन आवशक्ताइं होती है मनुष्य की आवशक्ताइं कैसी है चात्रों बिलकुल असी में थी करने के लिए बस्तु का जो वो उपभोग करते हैं तो उसे अंतिक उपभोगता बस्तु कहते हैं तो अंतिक उपभोगता बस्तु कहते हैं वै बस्तु कहते हैं जो उपभोगता द्वारा वानवी आवशकताओं को संदुष्ट करने के लिए होती हैं वै कहलाती हैं अंतिक उ दबल रोटी बकील की सेवाएं इनका प्रयोग पारिबार पुझ फीर किया जाता है अंसिन उत्पादक बसतु में ये बसतके जुने उद्योगों को आगे और बस्तु के उत्पादन के लिए प्रयोग किया जाता है। जो अंतिम उत्पादक बस्तु होती हैं, उनका उत्योग उद्योगों को आगे और बस्तु के उत्पादन के लिए। अपन कोई भी बंसा या कोई भी उत्पादन करते हैं। बे बस्तुएं जिन्हें उद्योग द्वारा आगे और बस्तु के उत्पादन के लिए प्रयोग किया जाता है उसे अंतिम उत्पादक बस्तु कहते हैं तो जैसे कि होगे आप मसीनरी, बिल्डर्स, पदार्थ, रास्त, ये सब क्या हैं? रास्ति आयका भाग बनते हैं मतलब कोई भी अगर आप उद्योग लगाओगे, उत्पादन करोगे, बित्रण करोगे, तो बस्तुओं के उत्पादन के लिए जो प्रयोग किया जाते हैं फिर उसका अपन, जो अपन को उसी आय members क होती है तो मतलब रास्ति आय का ये ब्हाग ये अंग बनते हैं तो जो बिल्डर्स होते हैं य्ये रास्ति आय को, मतलब रास्ति आय को अंती मुद्पादन बस्तूँँं से भी प्राप्ट होती है यह आपने आत्विचो समस्ट्री अर्षास की कुछ आधान्धूस अवधार्णाय पढ़ी इसमें आपने बस्तू का उभोग बस्तूय पढ़ी उभोग बस्तू के प्रकार पढ़े और उजीगत बस्तूय पढ़े अंतिम बस्तूय पढ़े अंतिम बस्तू के प्रकार पढ़ इसके बाद बीटा, इसके बाद बच्चों अपन नेक्स्ट क्लास में अपन पढ़ेंगे अंति बस्तू और मत्वर्थी बस्तू में अंता है आज के लिए इतना ही बच्चों धन्यवाद